आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
नमस्कार दोस्तों, हमारा प्रश्न है कि दोस्तों यहाँ पर हमें प्रश्न बोला गया है कि जब ऐसीटिलीन की जो क्रिया है वह HCl के साथ होती है तो निम्न में से क्या बनेगा, ये हमें प्रश्न में पूछा गया है। ठीक है, तो दोस्तों हमें बताना है कि जब यहाँ पर इसकी क्रिया जो है ऐसी यहाँ पर HCl के साथ होती है तो हमें क्या प्राप्त होता है, ये हमें बताना है। तो दोस्तों हम यहाँ पर इनके बीच में रासायनिक अभिक्रिया देखते हैं कि ये रासायनिक अभिक्रिया में हमें उत्पाद यहाँ पर क्या देखने को मिलता है। ठीक है, तो दोस्तों सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि ये जो हमारा ऐसीटिलीन है दोस्तों, ऐसीटिलीन का सूत्र क्या होता है? ऐसीटिलीन का फॉर्मूला होता है दोस्तों हमारा सी टू एच टू। ठीक है, सी टू एच टू ये होता है हमारा ऐसीटिलीन। ठीक है, जहां पर कार्बन कार्बन के बीच में क्या होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है। अब यहाँ पर जब हमारी अभिक्रिया होगी तो अभिक्रिया का समीकरण क्या हो जाएगा, इस अभिक्रिया का जो समीकरण होगा, ठीक है, ऐसीटिलीन, इसे दोस्तों मैं इस तरह से लिख लेता हूँ। ठीक है, C H triple bond C H, ठीक है, तो यहाँ पर दो कार्बन है और दो हाइड्रोजन है, ये हमारा ऐसीटिलीन हो गया। ठीक है, जब दोस्तों इसकी क्रिया हम HCl से कराते हैं, ठीक है, किससे करा रहे हैं दोस्तों, हम इसे HCl हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के साथ क्रिया कराते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम टू मॉलिक्यूल ऑफ हाइड्रोक्लोरिक अम्ल लेते हैं, क्योंकि ये जो अभिक्रिया है ये दो चरणों में होती है। तो सबसे पहले वाला मॉलिक्यूल के साथ जब अभिक्रिया होती है तब हमें यहाँ पर उत्पाद क्या मिलता है, तब यहाँ पर हमें मिलता है सी एच टू, ठीक है, C H two double bond C H C L, ये हमें यहाँ पर प्राप्त होता है। ठीक है, अब ये जो हमें उत्पाद मिला है दोस्तों, इसकी अभिक्रिया एक और HCl से कराते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पर दो मॉलिक्यूल ऑफ HCl लेते हैं, पहले मॉलिक्यूल के साथ ये बनता है, दूसरे मॉलिक्यूल के साथ फिर से हम जब HCl के साथ क्रिया कराते हैं तब हमें यहाँ से क्या मिलता है, तब यहाँ से हमें मिलता है C H three C H C L two, ये हमें यहाँ पर प्राप्त होता है। तो इस तरह से दोस्तों हमें अभिक्रिया देखने को मिलती है। तो हम दोस्तों यहाँ पर कह सकते हैं कि यहाँ पर हमारा जो है ये क्या है, ये है दोस्तों हमारा ऐसीटिलीन। ठीक है, ये हमारा है ऐसीटिलीन। तो ऐसीटिलीन की दोस्तों जब हम क्रिया HCl से कराते हैं तो हमें यहाँ पर क्या मिला, यहाँ पर दोस्तों हमें मिला C H three C H C L two. अगर इसे नाम के तौर पे अगर लिखे दोस्तों तो क्या लिखा जाएगा, इसका नाम हो जाएगा वन वन डाइक्लोरो, इसे हम क्या लिखेंगे, वन वन डाई क्लोरो। ठीक है, दो मॉलिक्यूल है हमारे कार्बन के, तो ये क्या होंगे, हमारे होंगे एथेन। ठीक है, ये क्या हो जाएगा, वन वन डाइक्लोरो एथेन। तो ये होगा दोस्तों इसका नाम, यही हमें उत्पाद के तौर पर मिलेगा जो कि हमारा आंसर है। अब हम देखते हैं कि करके विकल्प यहाँ पर दिया गया दोस्तों C S three C H two C L, तो यहाँ पर एक ही क्लोरीन दिया गया तो ये गलत है, यहाँ पर है दो क्लोरीन, तो ऑप्शन बी में हमें बिल्कुल सही सूत्र दिया गया है, तो ऑप्शन बी हमारा बिल्कुल राइट आंसर है। यहाँ पर दोस्तों दिया गया है डबल बॉन्ड, तो ये गलत है, यहाँ पर भी डबल बॉन्ड दिया गया है तो ये ऑप्शन हमारा गलत है, और ऑप्शन बी जो है ये हमारे प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।